नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। बच्चों, हम पिछली कक्षा में श्वसन के बारे में चर्चा कर रहे थे। आज हम फिर उसी कक्षा को आगे बढ़ाते हुए कक्षा सातवीं के विज्ञान का अध्याय श्वसन, इस पे चर्चा करने जा रहे हैं। बच्चों, जैसा कि हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन जो होता है, कौन सा प्रोसेस है? एक bio physio chemical process. Bio physio chemical process. अब बायो इसलिए क्योंकि ये बायोलॉजिकल है, लिविंग्स में होता है। फिजियो इसलिए क्योंकि जैसा मैंने आपको पहले पढ़ाया था, जैसा मैंने आपको बताया था कि रेस्पिरेशन जो है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला पार्ट ब्रीदिंग यानी कि एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, वो क्या होता है? वो टोटली फिजिकल प्रोसेस है। और फिर जो दूसरा पार्ट है हमारा, वह कौन सा है? वह है सेलुलर रेस्पिरेशन, जो कि हमारा बायोकेमिकल प्रोसेस है, बायोकेमिकल प्रोसेस है। तो इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि रेस्पिरेशन जो है वो बायोफिजिको केमिकल प्रोसेस है। अब रेस्पिरेशन को अगर हम समझें तो रेस्पिरेशन कंप्लीट जो होगा, रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन, श्वसन का हम दो पार्ट में श्वसन जो है वो कंप्लीट होता है। पहला पार्ट कौन सा हो गया? ब्रीदिंग यानी कि बाह्य श्वसन यानी कि एक्सटर्नल रेस्पिरेशन। और दूसरा पार्ट कौन सा हो गया? सेल्यूलर रेस्पिरेशन यानी कि कोशिकीय श्वसन, यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि इंटरनल रेस्पिरेशन। तो फिर से हम लोग देखेंगे ब्रीदिंग और सेलुलर रेस्पिरेशन में पूरा का पूरा रेस्पिरेशन प्रोसेस जो है वो डिवाइडेड होता है। हम यहाँ पर मानव में श्वसन की बात कर रहे हैं, यानी कि रेस्पिरेशन इन ह्यूमन बीइंग की बात कर रहे हैं। तो ब्रीदिंग के बारे में, अब ब्रीदिंग जो है ये मैंने पिछली कक्षा में आप लोगों को अच्छे से बताया था, फिर भी एक बार रिवाइज करने के लिए बता रही हूँ। ब्रीदिंग प्रोसेस जो है ये भी दो स्टेप्स में कंप्लीट होता है। पहला स्टेप्स क्या है? इनहेलेशन यानी कि इनटेक ऑफ ऑक्सीजन यानी कि श्वास लेना। और दूसरा स्टेप कौन सा होगा? दूसरा स्टेप होता है एक्सहेलेशन यानी कि श्वास छोड़ना। और जैसा कि हम बचपन से जानते आए हैं कि जब हम श्वास लेते हैं तो हम ऑक्सीजन रिच एयर, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है, वैसा एयर जब हम लेते हैं तो उसमें से ऑक्सीजन जो है वो रेस्पिरेशन प्रोसेस में यूटिलाइज हो जाता है, उसका उपयोग होता है, और कार्बन जब उसका उपयोग होता है तो फिर CO2 release होता है। तो ब्रीदिंग प्रोसेस को अब अगर हम समझें तो ब्रीदिंग प्रोसेस जो है वो हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हो जाएगा इनहेलेशन यानी कि श्वास लेना, श्वास लेना, और दूसरा होगा एक्सहेलेशन यानी कि श्वास छोड़ना। ठीक है, तो अब हमें ये पता है कि ब्रीदिंग जो है इनहेलेशन और एक्सहेलेशन, जिसमें हमने डायाफ्रैग्म और रिब्स मसल्स के मूवमेंट के बारे में पढ़ लिया। आज हम जो चर्चा का हमारा मुख्य विषय है वह है सेलुलर रेस्पिरेशन। सेलुलर रेस्पिरेशन में क्या होता है और कैसे जो है ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होकर के यानी कि सेलुलर रेस्पिरेशन होकर के एनर्जी रिलीज होती है, क्योंकि हम जैसा कि चर्चा कर चुके हैं कि सेलुलर रेस्पिरेशन जो है या रेस्पिरेशन जो है एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी बाहर जाती है, निकलती है, और वही एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर होगी, वो फॉर्म कौन सा है, वो फॉर्म है A T P, adenosine triphosphate. तो बच्चों अब हम जो है कोशिकीय रेस्पिरेशन, इसको हम क्या कहते हैं, कोशिकीय श्वसन, कोशिकीय श्वसन, इसके बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों हमने अभी तक पढ़ा था कि जब हम ऑक्सीजन लेते हैं तो वो हमारे नोज़ के थ्रू, हमारे माउथ के थ्रू, हमारे फैरिंग्स, देन ट्रैकिया और उसके बाद दोनों ब्रोंकस में डिवाइड होते हुए हमारे दोनों तरफ जो दो लंग्स हैं उन लंग्स में एयर चला जाता है। अब लंग्स में एल्वियोलाई है, लंग्स में क्या है, एल्वियोलाई है। और एल्वियोलाई क्या होता है, मैंने आप लोगों को बताया था कि एल्वियोलाई, मान लीजिए कि एक ये ब्रोंकियोल होता है तो इसके साथ ये एल्वियोलाई इस तरीके से बने होते हैं। एल्वियोलाई क्या करता है, इसमें सरफेस एरिया बढ़ा देता है, एरिया बढ़ा देता है। जब एरिया बढ़ जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर एक्सचेंज करने के लिए, मतलब जो गैसेस होती हैं उसका आदान प्रदान करने के लिए जगह ज़्यादा हो जाएगी। अब कोशिकीय श्वसन के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो हमें यह पता होना चाहिए कि ऑक्सीजन हमारे पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम से आखिर हमारी कोशिकाओं तक कैसे पहुंचते हैं। उसको जानने के लिए मैं एक छोटा सा डायग्राम आपके सामने बना रही हूँ, ये आप डायग्राम ध्यान से देखेंगे।
ये मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट कर रही हूँ। डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करने में करके मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये मान लीजिए एक कोशिका है, या हम इसको उत्तक भी लिख सकते हैं या कोशिका से बना हुआ उत्तक है। दूसरी तरफ जो है हमारे पास क्या है, लंग्स है, यानी कि फेफड़े हैं, फेफड़े यानी कि लंग्स, और दूसरी तरफ है सेल। तो मैं आपको बच्चों बता चुकी हूँ कि लंग्स में जो है एल्वियोलाई होते हैं। एल्वियोलाई जो होते हैं वो क्या करते हैं, बहुत ही पतले होते हैं। इनकी जो इनका जो सरफेस एरिया होता है वो बहुत बड़ा होता है, बहुत फैले हुए होते हैं, लेकिन इनका जो सतह होता है ये बहुत थिन वॉल्ड होता है। अब इस थिन वॉल्ड, ये भी थिन वॉल्ड है, प्लस अब मान लीजिए हमने देखा ये भी थिन वॉल्ड है, एल्वियोलाई भी थिन वॉल्ड है, और एल्वियोलाई में हमारी जो ब्लड कैपिलरीज होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती है, बहुत प्रचुर मात्रा में एल्वियोलाइड में ब्लड कैपिलरीज होती हैं। तो अब क्या होगा, मान लीजिए कि इस तरफ हमने लिखा एल्वियोलाई और दूसरी तरफ हो गया ब्लड कैपिलरीज, ब्लड कैपिलरीज। तो एल्वियोलाई में जब ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होगी तो ऑक्सीजन क्या करेगा, सिंपल प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन, यानी विसरण से जहां इसकी मात्रा ज़्यादा है वहां से जहां इसकी मात्रा कम है वहां चला जाएगा। तो एल्वियोलाई से ब्लड कैपिलरीज में कब जाएगा, जब इनहेलेशन हो रहा है, मतलब ऑक्सीजन से भरी हुई जो ऑक्सीजन रिच एयर जो है हमने जब ली है तो ये ऑक्सीजन, क्योंकि उस समय एल्वियोलाई में ऑक्सीजन ज़्यादा होगा तो वो ऑक्सीजन जो है विसरित होकर के, डिफ्यूज होकर के वो चला जाएगा ब्लड कैपिलरीज में, क्योंकि उस समय ऑक्सीजन की मात्रा यहाँ ज़्यादा होगी। अब हम देखते हैं कि कैसे एल्वियोलाई किसका पार्ट हुआ, फेफड़ों का। तो अब यहाँ से ऑक्सीजन निकला और ये हमने बनाया है ब्लड का। पूरी बॉडी में क्या होता है, हमारा जो है पूरी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन जो है वो कंटिन्यू होता रहता है। तो अब यहाँ पर हमने क्या देखा कि ये ब्लड है, पूरी बॉडी में ब्लड फैला हुआ है। ऑक्सीजन फेफड़े से जब निकला तो हमारे ब्लड में हेमोग्लोबिन प्रेजेंट है। हेमोग्लोबिन आप लोगों को पता होगा कि हेमोग्लोबिन जो है वह पिगमेंट है जिसकी वजह से हमारी ब्लड जो है वो कैसा लगता है, वो रेड कलर का दिखता है। एक तो वो रेड कलर का दिखता है और दूसरा उसका फंक्शन ये है कि वो रेस्पिरेटरी गैसेस मतलब कि ये जो श्वसन में जो हमारी गैसेस पार्टिसिपेट करती हैं, मतलब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, इसके ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है। तो अब हम लोग देखेंगे कि ऑक्सीजन यहाँ से निकला, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है फेफड़ों में, तो ऑक्सीजन फेफड़ों से निकला और ब्लड में गया। यहाँ पर हम देख रहे हैं किस प्रोसेस से, सिंपल प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन से ऑक्सीजन निकला, बाहर निकला, ब्लड में गया। ब्लड में क्या है? हेमोग्लोबिन। मैंने आपको बताया है क्या है ब्लड में, हेमोग्लोबिन। हेमोग्लोबिन को डिनोट करने के लिए हम HB लिखते हैं। इसको सिंपल फॉर्म में लिखने के लिए हम क्या कर रहे हैं, यहां पर लिख रहे हैं HB। जब हेमोग्लोबिन और ऑक्सीजन मिल जाते हैं तो ये बना देता है ऑक्सी हेमोग्लोबिन। ठीक है, जैसे ही कोशिका के पास पहुंचा, तो अब कोशिका के पास पहुंचते ही ये ऑक्सी हेमोग्लोबिन जो है ये ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा और फिर यहाँ से ऑक्सीजन अंदर चला जाएगा और हेमोग्लोबिन एज it is यहीं पर रह जाएगा। हेमोग्लोबिन तो हमारे ब्लड में ही प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से ऑक्सीजन कहाँ चला गया? कोशिका के अंदर चला गया। अब अब क्या होगा? हेमोग्लोबिन ब्लड में है, यहां पर कोशिका में कोशिकीय श्वसन होगा। कोशिकीय श्वसन के बाद क्या रिलीज होगा? कार्बन डाइऑक्साइड। बहुत सही कहा आपने। कोशिकीय श्वसन के बाद जो गैस रिलीज होती है वह गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। तो अब क्या हुआ? कार्बन डाइऑक्साइड यहां से निकला, यहां पर हेमोग्लोबिन प्रेजेंट है, इसने यहां पर बना दिया, मैं इसको यहां लिख रही हूं, ब्लड लिखा हुआ है इसलिए, कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन। अब ये कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन के फॉर्म में ब्लड में सर्कुलेट हो रहा है, संचरण इसका हो रहा है। जैसे ही ये अब फेफड़ों के पास पहुंचा, यानी कि अब यहां देखिए ये ब्लड कैपिलरीज, यहां पर क्या है, कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन के फॉर्म में अब CO2 की मात्रा ज्यादा हो गई है क्योंकि इंटरनल रेस्पिरेशन हो गया, यानी कि कोशिकीय श्वसन हो चुका है। तो यहां पर किसकी मात्रा ज्यादा हो गई अब? CO2 की। तो CO2 क्या करेगा? सीधे विस्तृत होके कहां चला जाएगा? एल्वियोलाई में। कहां गया ये?
यहाँ चला आया, यहाँ से O2 ऐसे आया था। तो उसी तरीके से अब यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ आएगा CO2। देखें CO2 यहाँ आ गया, अब CO2 यहाँ आ गया तो अब फेफड़ों से क्या होगा, फेफड़ों के थ्रू फिर उसी उल्टे रास्ते से वो चलते हुए ब्रीदिंग प्रोसेस के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर चला जाएगा। ये तो हमने समझा कि एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरीज के बीच में एक्सचेंज ऑफ गैसेस कैसे होती हैं, मतलब गैसों का आदान प्रदान एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरी, यानी कि एल्वियोलाई बोल रही हूं मतलब बच्चों ये फेफड़े का पार्ट है, फेफड़े के अंदर है एल्वियोलाई, तो <clears throat> इससे और ब्लड कैपिलरीज के बीच में कैसे गैसों का आदान प्रदान हो रहा है वो हमने समझा। अब इसके हम लोग और समझ रहे हैं इसके डिटेलिंग के लिए। अब हमने देखा कि ऑक्सीजन जो है कहाँ चला आया, सेल के अंदर। तो अब हम सेल के अंदर की बात करते हैं, कोशिकीय श्वसन की बात कर रहे हैं, यानी हम अब कोशिका के अंदर श्वसन प्रक्रिया में क्या होता है वो अब हम देखते हैं। तो यहाँ हम देखेंगे ये कोशिका है, समझिए ये कोशिका है। यहाँ पर आपने वहां देखा ब्लड से ऑक्सीजन जो है अंदर आ गई, ऑक्सीजन यहाँ पर अंदर आ गई और प्लस कोशिका के अंदर जो हम भोजन लेते हैं उसके पाचन के बाद जो ग्लूकोज बनता है वह ग्लूकोज इसी के अंदर प्रेजेंट है। ग्लूकोज, ग्लूकोज बच्चों, ग्लूकोज जो होता है उसका फॉर्मूला भी मैं आपको लिख के दिखा रही हूँ, C six H twelve O six. तो आप यहाँ देख रहे होंगे ग्लू कार्बन कितने कार्बन कंपाउंड है, मतलब यह एक ऐसा कंपाउंड है जिसमें सिक्स कार्बन है। इस जो ये ग्लूकोज है इसमें सिक्स कार्बन कंपाउंड है, यानी कि छह कार्बन जो है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दो तीन। अब इन्हीं सिक्स कार्बन कंपाउंड के बीच में जो बॉन्ड्स हैं, इन बॉन्ड्स को ब्रेक होता है, यही बॉन्ड्स जो हैं ब्रेक होते हैं और ऑक्सीकरण ऑफ ग्लूकोज होता है, मतलब ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज होता है। ऑक्सीकरण प्रोसेस जो है वह सेल के अंदर होता है। यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना बेटा, C six H twelve O six cytoplasm है ये, और ये इसका हम अब हमें दो ही चीज़ों से मतलब है, साइटोप्लाज्म से और माइटोकॉन्ड्रिया से, क्योंकि श्वसन में दो ही का पार्टिसिपेशन होता है, साइटोप्लाज्म का और माइटोकॉन्ड्रिया का। तो यहाँ हम देख रहे हैं ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये ग्लूकोज जब ऑक्सीजन के टच में आएगा, कांटेक्ट में आएगा, तो इसका ब्रेकडाउन होगा। लेकिन अभी ग्लूकोज पहले क्या होगा, ये थ्री कार्बन कंपाउंड में टूट जाएगा। एक ग्लूकोज है, ये थ्री कार्बन कंपाउंड बनाएगा, जिसको हम कहते हैं, यहाँ पर थ्री कार्बन कंपाउंड, यहाँ पर भी थ्री कार्बन कंपाउंड, जिसको हम कहते हैं पाइरुवेट या पायरुविक एसिड, पाइरुवेट। इस प्रोसेस को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। इस प्रोसेस का नाम क्या है? ग्लाइकोलिसिस। ये जो प्रोसेस है जिसमें six carbon compound two carbon compound में टूट जाता है, इस प्रोसेस को हम ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। थ्री कार्बन कंपाउंड बन गए, पाइरुवेट बन गए, मतलब ये ग्लूकोज जो है वो किस में कन्वर्ट हो गया? ये ऑक्सीजन का काम ज़रूरत हमें माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पड़ती है, सेल के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ऑक्सीजन काम करेगा। ये ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हो गया? दो पाइरुवेट में। ध्यान से देखना, एक ग्लूकोज में सिक्स कार्बन था, तो एक ग्लूकोज जब ब्रेक हो रहा है, विखंडन हो रहा है, उसका विघटन हो रहा है, तो कितने ग्लूकोज, कितने कार्बन कंपाउंड बने? थ्री कार्बन कंपाउंड, यहाँ दो थ्री कार्बन कंपाउंड बने, मतलब दो पाइरुवेट बनेंगे। अब अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन है, तो ये पाइरुवेट सिंगल कार्बन कंपाउंड, यानी कि ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर चला जाएगा ये पाइरुवेट, और यहाँ पर ऑक्सीजन पहले से पहुंचा हुआ है, तो पाइरुवेट ऑक्सीजन के साथ के पास जब जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, तो पाइरुवेट जो है वो ब्रेक डाउन होकर के क्या बना देगा? CO2 plus H2O plus energy, energy देगा जो हमारे किस फॉर्म में स्टोर होती है? एटीपी। इसके बारे में हम लोग अभी चर्चा करेंगे कि ये एटीपी क्या होता है। अभी आप इतना समझें कि जो ऑक्सीजन कोशिका के अंदर आया, वह ऑक्सीजन यहां पर हमें मदद कर रहा है ग्लूकोज के ऑक्सीकरण में। जब ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है तो ग्लूकोज जो कि सिक्स कार्बन कंपाउंड है वह टूट करके सिंगल कार्बन कंपाउंड में बन जाता है, जब अगर ऑक्सीजन है तो। अगर ऑक्सीजन नहीं है तो उसका कंप्लीट ऑक्सीकरण नहीं होता। अगर ऑक्सीजन है तो कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो जाएगा, कंप्लीट ऑक्सीकरण हो जाएगा, तो single carbon compound CO2 form हो जाएगा। लेकिन अगर ऑक्सीजन नहीं है तो ये इथेनॉल बना देता है, जैसे कि फर्मेंटेशन होता है तो इथेनॉल बना देगा, या मतलब अल्कोहल बनाएगा बच्चों, अल्कोहल बनाएगा। या कई बार जब हमारी बॉडी में, जैसे हम लोग आप क्या करते हैं, जब हम लोग बहुत दौड़ते हैं या जंप करते हैं या खेल के आते हैं तो हमें लगता है कि हमारे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है। वो दर्द क्यों होता है कि उस समय ऑक्सीजन जो होता है वो हमारे पास कम होता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन होता है। तो उस केस में क्या होता है, एक अलग कंपाउंड बनता है। वह कौन सा कंपाउंड है? वह है लैक्टिक एसिड। तो दो तरह के रेस्पिरेशन हो गए। अब हम इसी से बात निकालेंगे कि यहाँ पे आपने देखा अगर इस ग्लूकोज का पूरा ऑक्सीकरण हो गया तो बनेगा CO2 plus H2O plus energy, ठीक है। अगर ऑक्सीजन नहीं है तो दूसरा क्या बन जाएगा, लैक्टिक एसिड। दूसरे केस में पहला केस ये हो गया जिसमें CO2 पूरा बन रहा है, H2O बन रहा है, एनर्जी रिलीज हो रही है। दूसरे केस में लैक्टिक एसिड बन रहा है। तीसरा केस जो है उसमें क्या बनता है, अल्कोहल, यानी यहाँ पे इथेनॉल बनता है जो कि टू कार्बन कंपाउंड है, प्लस CO2 plus energy. यहाँ वाटर भी निकलता है, मैं अभी वाटर के बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रही, यहाँ पे यहाँ पर लिख देती, यहाँ लिखा हुआ मैंने, तो वाटर भी निकलेगा। लेकिन यहाँ अब अंतर क्या है वो समझेंगे। यहाँ जो एनर्जी रिलीज होगी वो प्रचुर मात्रा में होगी क्योंकि कंप्लीट ऑक्सीकरण हो रहा है, पूर्ण तरह से ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर एनर्जी ज़्यादा निकलेगी। लेकिन जब हम अल्कोहल बनता है या लैक्टिक एसिड बनता है तो एनर्जी जो बनती है वो बहुत कम मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है। इस पूरे प्रोसेस को मैं एक बार बता रही हूँ, फिर हम लोग टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन पढ़ेंगे जो हम लोग यहाँ से निकालेंगे, इसलिए इसको ध्यान से देखना। यहाँ पे देखिए, जब हमारे फेफड़ों में, मैं इसको लंग्स कर देती हूँ, एल्वियोलाई के साथ साथ ब्रैकेट में लंग्स कर देती हूँ, यानी कि फेफड़े कर देती हूँ, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अब जब लंग्स में ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होगी तो लंग्स यानी कि फेफड़ों से ऑक्सीजन ब्लड में चला जाएगा। पूरे शरीर में हमारा ब्लड है तो ब्लड में चला जाएगा। यहाँ पे देखेंगे ब्लड में आया। अब ब्लड में हमारे क्या प्रेजेंट है, हेमोग्लोबिन, एक पिगमेंट प्रेजेंट है जो कि मदद करता है ट्रांसपोर्ट करने में, यानी कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारी श्वसन की दो गैसेज हैं उनको ट्रांसपोर्ट करने में। ऑक्सीजन आया, हेमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड होकर यह एक कंपाउंड बना देता है ऑक्सी हेमोग्लोबिन।
ऑक्सी हेमोग्लोबिन जैसे ही कोशिका के पास पहुंचती है तो यहाँ से ऑक्सीजन निकल जाता है और ऑक्सीजन कहाँ चला जाता है? कोशिका के अंदर। कोशिका के अंदर कोशिकीय श्वसन होगा। कोशिकीय श्वसन के बाद आप यहाँ देख रहे हैं क्या निकल रहा है? CO2 निकल रहा है। तो CO2 जो निकलेगा वो CO2 फिर कहाँ चला गया? ब्लड के अंदर। अब ब्लड के अंदर CO2 गया, वो हेमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड होकर के फिर बना देगा कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन। जैसे ही ये कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन वाला ब्लड फेफड़े के पास पहुंचेगा, यानी कि एल्वियोलाई वाले जो ब्लड वेसल्स होते हैं, तो CO2 की मात्रा क्योंकि यहाँ ज़्यादा होगी तो ये विस्तृत होके के कहाँ चला आएगा? वह फेफड़ों में चला आएगा। इसको हमने समझ लिया। अब हम एक बार एक इसको भी देखें। यह ग्लूकोज जिसका ऑक्सीकरण होना है, अब हम देखेंगे कोशिका में, कोशिका में क्या आया? ऑक्सीजन। और यहाँ पर ग्लूकोज पाचन के बाद से ऑलरेडी आया हुआ है, पहले से ही है ये हमारे पास ग्लूकोज। इसी ग्लूकोज का जब ऑक्सीकरण हो जाएगा तो वह ग्लूकोज जो कि सिक्स कार्बन कंपाउंड है, यहाँ देखेंगे ग्लूकोज का फॉर्मूला मैंने लिखा है C six H twelve O six, तो सिक्स कार्बन कंपाउंड है, वह बनाएगा C O two plus H two O plus energy, मतलब सिंगल कार्बन कंपाउंड बना। तो इसमें ये बॉन्ड्स जो हैं वो ब्रेक होते हैं, जब ब्रेक होंगे तो क्या निकलेगी? एनर्जी निकलेगी। और वह एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर्ड होगी? तो वह होती है एटीपी के फॉर्म में। इसी तरीके से अगर ऑक्सीजन नहीं अवेलेबल है तो दो और अलग कंपाउंड फॉर्म करेंगे, कौन से? लैक्टिक एसिड और अल्कोहल। ये दोनों जब फॉर्म होंगे तब भी एनर्जी रिलीज होगी, लेकिन एनर्जी की मात्रा बहुत कम होगी। यहाँ पे एनर्जी बहुत प्रचुर मात्रा में निकलेगी और यहाँ पे एनर्जी कम मात्रा में निकलेगी। यह जो रेस्पिरेशन है, यह जो श्वसन है, यह जो ऑक्सीकरण वाला है, ये क्या कहलाता है? एरोबिक ऑक्सी एरोबिक रेस्पिरेशन और ऑक्सी श्वसन। ये दोनों जो है जिस जिसमें हमारे पास ऑक्सीजन नहीं होते हैं या कम होते हैं, वो कौन सा श्वसन होगा? वह होगा अनऑक्सी श्वसन, यानी कि एन एरोबिक रेस्पिरेशन। इसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे और इसके डिफरेंसेस को देखेंगे कि इनमें क्या अंतर है। ठीक है, तो अभी हम लोग देखेंगे ऑक्सी श्वसन, अनऑक्सी श्वसन।
ये इसको क्या कहेंगे? एरोबिक रेस्पिरेशन, और दूसरा कौन सा है? एनएरोबिक रेस्पिरेशन। ठीक है, तो अभी पहला अंतर क्या होगा बच्चों, बताओ तुम लोग। हाँ, बहुत सही, यह किसके प्रेजेंस में होगा? ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, यानी कि ऑक्सीजन यहाँ पर उपस्थित होगा, है ना। ये किसके प्रेजेंस, ये यहाँ क्या होगा? ऑक्सीजन नहीं होगा या फिर कम मात्रा में होगा, या फिर तो अनुपस्थित होगा या फिर नहीं होगा। हम लोग यहाँ पर अब क्या अंतर होगा? यहाँ पर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन लिख लें हम लोग, प्रेजेंस, और यहाँ पर लिख सकते हैं एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन या फिर लैक, कमी से, लैक ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की कमी में यहाँ पर। अब अगला पॉइंट क्या है? इस प्रोसेस में जो बनेगा प्रोडक्ट वो कौन सा होगा? वह है CO2 plus H2O plus energy, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रहा है। यहां पर क्या बनेगा? अल्कोहल, इथेनॉल नहीं लिख रही हूं मैं, अभी आप थोड़े छोटे हो, अल्कोहल, लेकिन अगर जानना चाहते हो तो ये होता है इथेनॉल, इथेनॉल बनता है प्लस एनर्जी यहाँ भी निकलेगी, प्लस CO2 भी होगा, और लैक्टिक एसिड या फिर लैक्टिक एसिड। पहला अंतर हमारा ये होगा। दूसरा ये लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी, ठीक है, ये हमारा दूसरा अंतर हो गया। तीसरा अंतर क्या होगा? यहां पर एनर्जी क्या होगी? बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी। यहां पर एनर्जी जो होगी वह कम एनर्जी रिलीज होगी, मतलब more energy, more energy released, more energy released. यहां पर क्या होगा? लेस एनर्जी, एनर्जी रिलीज्ड।
तो ये जो है ये हमारे मेन जो बेसिक डिफरेंस है, यानी कि इसके अंदर जो है मेन जो हमारी क्या इन दो इनमें अंतर होता है ये हमने देखा। अनॉक्सी श्वसन ऑक्सीजन की कमी में होगा या ऑक्सीजन के एब्सेंस में होगा, अनुपस्थिति में होगा। एरोबिक रेस्पिरेशन ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होगा और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होगा प्लस जो ऑक्सी श्वसन है वहाँ पर कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ फूड होगा। एक और चीज़ लिख सकते हैं हम यहाँ पर, वह क्या है? Complete oxidation of glucose. Glucose यहाँ पे हम लिखेंगे चौथा पॉइंट, इनकम्प्लीट, ये तीसरा है हमारा, ये दूसरा, यह पहला, incomplete oxidation oxidation of food. ठीक है बच्चों, तो यही जो है यही मेन अंतर है ऑक्सी श्वसन और अनऑक्सी श्वसन में। इसके बाद अब हम लोग देखेंगे कि अभी हमने किसके श्वसन के बारे में बात की, अभी हमने मानव में श्वसन के बारे में ज़्यादा बात की, लेकिन इसके साथ साथ हमने टाइप्स ऑफ जब रेस्पिरेशन की बात की है तो हमने लैक्टिक एसिड की बात की या अल्कोहल की बात की। तो अल्कोहल कहाँ फॉर्म होगा? अल्कोहल जो प्रोसेस से फॉर्म होता है उसको हम कहते हैं फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन होता है, यह बैक्टीरिया में होता है, तो इस तरीके ईस्ट में होता है ये प्रोसेस जो है। तो इसका मतलब हम कहीं ना कहीं दूसरे जीवों के बारे में अभी हम जानने जा रहे हैं। अब उसमें हम लोग किससे शुरू करें? जब हम जीवों के बारे में, अन्य जीवों के बारे में चर्चा करते हैं तो हम क्यों ना सबसे पहले शुरुआत जो करें वह करें अमीबा से, जो कि एक कोशिकीय है। अमीबा, अमीबा के के बॉडी का जो सतह होता है, उसका जो बॉडी सरफेस होता है, वहाँ से ही रेस्पिरेशन होता है, बॉडी सरफेस से, ठीक है, यानी सतह से। अब इसको थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। मान लीजिए ये अमीबा है, अमीबा है, अमी, अमीबा, अभी आपको पता होगा कि पानी में है, रहता है। तो अमीबा ने का ये सरफेस है, बॉडी का सरफेस है, यूनिसेलुलर है ये। यहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा कहाँ ज़्यादा होगी? ऑक्सीजन की मात्रा पानी में ज़्यादा होगी, तो ऑक्सीजन सीधे डिफ्यूज़न प्रोसेस से, विसरण से ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ चला आएगा। जब श्वसन की प्रक्रिया हो जाएगी, यानी ऑक्सीडेशन ऑफ फूड हो जाएगा अमीबा के अंदर, तो यहाँ से क्योंकि CO2 की मात्रा यहाँ ज़्यादा हो जाएगी तो CO2 जो है वो कहाँ चला जाएगा, बाहर रिलीज होगा। बस यही सिंपल प्रोसेस है, क्योंकि अमीबा यूनिसेलुलर है, एक कोशिकीय जीव है, तो इस सिंपल प्रोसेस से अमीबा में डिफ्यूजन प्रोसेस से रिस्पिरेशन होता है। दूसरे की बात करें, अब थोड़ा हम मल्टी सेलुलर में चले, तो मल्टी सेलुलर में हम केचुए को देख लें। केचुआ यानी कि अर्थवॉर्म, तो इसमें कैसे होता है? स्किन से, त्वचा से। किससे होगा? त्वचा से। त्वचा से इसका इसका स्किन जो होता है वो मॉइस्ट होता है। केचुआ को आप देखेंगे कि मिट्टी में जो है मॉइस्ट सॉइल में वो रिंग करके चलता है, तो उसके स्किन से जो है ऑक्सीजन रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है। थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं इंसेक्ट्स की, यानी कि कीटों की। अगर हम तिलचट्टे को ले लेते हैं तो इनमें जो है स्पिरिकल से जो छिद्र प्रेजेंट होते हैं, इसके थ्रू इनके रेस्पिरेशन होता है। इसी तरीके से अगर हम देखें तो चौथा अगर हम लें, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम किस में आ गए? अब हम इसमें आएंगे, मेंढक में आएंगे। तो मेंढक में दोनों तरह के रेस्पिरेशन है। मेंढक पानी में भी रहता है और मेंढक ज़मीन पे भी रहता है। तो मेंढक में स्किन से भी होता है और लंग्स से भी होता है। और आपको पता होगा कि मेंढक का जो लार्वा फॉर्म होता है यानी कि टैडपोल, उसमें गिल्स प्रेजेंट होते हैं। तो गिल्स, जैसे मछलियों में गिल्स से श्वसन होता है, तो मेंढक में ये गिल्स से भी होता है जब तक वो टैडपोल स्टेज में है, लार्वा के स्टेज में है, तो गिल्स से भी होगा, स्किन से भी होगा, और जब वो ज़मीन पे आ जाता है तो लंग्स से भी होगा। तो हम धीरे धीरे देख रहे हैं कि सिंपल से कॉम्प्लेक्स फॉर्म में जो है अब रेस्पिरेशन प्रोसेस जो है चल रहा है। यहाँ पर स्किन भी होता है, लंग्स भी होता है और इसके लार्वा में गिल्स भी होता है। इसी तरीके से अब गिल्स की बात छुरी है तो मछलियों के बारे में हम बात कैसे ना करें। तो मछली जो होती है उसमें किससे होता है?
उसमें गलफड़े से यानी कि गिल्स से, गिल्स को ही गलफड़ा कहते हैं, तो इसमें भी गिल्स से होते हैं। और इस तरीके से आगे बढ़ते बढ़ते अगर हम पक्षियों को देखें तो उनमें एयर सैक्स होते हैं, तो एयर सैक्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है। और धीरे धीरे हम लोग मैमल्स पे आ जाते हैं, जहाँ पर हम देख रहे हैं कि फेफड़ों यानी कि लंग्स के थ्रू जो है वह रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है। बच्चों, इतने में मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई प्रॉब्लम हुई हो, लेकिन फिर भी अगर है तो एक बार ज़रूर अपनी किताब को देखेंगे और फिर से कक्षा को अच्छे से देखेंगे तो समझ में आने लगेंगी चीज़ें।